Good morning dear students. अब तक हमने वेक्टर कैलकुलस के अंदर या सदिश कलन के अंदर ग्रेडियंट के बारे में पढ़ चुके हैं और उसी से हम आगे बात करना चाह रहे हैं। तो देखिए, हम बात करना चाह रहे हैं डायरेक्शन ऑफ ग्रेडियंट, प्रवणता की दिशा। ग्रेडियंट की जो डायरेक्शन है उसके बारे में हमें पता करना है कि उसकी डायरेक्शन किस तरफ होती है। तो देखिए, सबसे पहले आपने कोई मान लो ये function of x y z बराबर सी, ये कोई आपने पृष्ठ ले लिया। आपने कहा माना पृष्ठ या surface function of x y z बराबर सी, तो ग्रेड एफ एक ऐसा सदिश होगा जिसकी दिशा इस पृष्ठ के तल के लंबवत होगी। कि हम बात कर रहे हैं डायरेक्शन ऑफ ग्रेडियंट की, तो डायरेक्शन ऑफ ग्रेडियंट या प्रवणता की जो दिशा है वो किधर होगी उसके बारे में हमें बात करनी है। तो कहा कि कोई भी सरफेस या पृष्ठ आपके पास है function of x y z बराबर सी, तो ग्रेड एफ जो है एक ऐसा वेक्टर होगा जिसकी डायरेक्शन इस सरफेस के लंबवत तल में होगी। मतलब जैसे अगर मान लो ये कोई आपके पास पृष्ठ है, इस पृष्ठ के अभिलंब या नॉर्मल डायरेक्शन के अंदर क्या होगा, ग्रेड एफ होगा। ये हमने लिखा है कि direction of grade F is always normal to the surface F x y z equal to c. कि कोई भी आपको पृष्ठ दे रखा है function of x y z, उस function of x y z में अगर आपसे पूछे कि ग्रेड एफ की डायरेक्शन क्या है, तब हम ये कहेंगे कि ग्रेड एफ की डायरेक्शन हमेशा उस पृष्ठ के अभिलंबिक दिशा में या लंबवत दिशा में होती है। कि साहब हुआ कैसे, जरा इसको चेक करते हैं, हम इसको प्रूव करते हैं कि इसकी डायरेक्शन जो है इसके पृष्ठ के तल के लंबवत होगी। तो ध्यान दे कैसे आएगा। आपने कहा कि function of x y z बराबर सी, ये आपको गिवन है। आपने इसका डिफरेंशिएशन किया, one implies del f by del x into d x plus del f by del y into d y plus del f by del z into d z बराबर जीरो। सी यहाँ पे क्या है, अचर है, तो सी अचर है तो उसका अवकलन करेंगे तो जीरो आएगा। तो ये आपने इसका आंशिक अवकलन किया। इसको मैं क्या लिख सकता हूं कि I del f by del x plus j del f by del y plus k del f by del z dot d x I cap d y j cap d z k cap equal to zero. देखो I dot I one होता है, जे डॉट जे वन होता है, के डॉट के वन होता है। दो सदिशों का जब हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं, दोनों सदिश घटक रूप में दे रखे हैं, तो हमें पता है कि दोनों सदिशों में आई कैप के गुणांक आपस में गुणा होते हैं, जे कैप के गुणांक आपस में गुणा होते हैं और के कैप के गुणांक आपस में गुणा होते हैं। तो यहाँ पे ये दो गुणा में है, तो मतलब पहले वाला ये आई कैप का है, ये जे कैप का, ये के कैप का, और ये दूसरा ये आई कैप का, ये जे कैप का और ये के कैप का, और दोनों का डॉट मैंने आपके सामने लिख दिया। ठीक है, तो अब क्या हुआ, अब हम जानते हैं कि जो ग्रेड एफ होता है वो क्या होता है, I del f by del x plus j del f by del y plus k del f by del z. और इस पृष्ठ के ऊपर function of x y z बराबर सी, ये जो पृष्ठ दे रखा है, पर कोई चर बिंदु कैसे लेते हैं, पी आर सदिश बराबर एक्स आई वाई जे और जेड के कैप। तो डी आर क्या होगा, D X I cap D Y J cap D Z K cap. ये क्या है, स्पर्श समतल के अनुदिश सदिश है, मतलब डी आर जो है टेंजेंशियल वेक्टर है। डी आर क्या है, टेंजेंशियल वेक्टर, यानी कि स्पर्श तल के अनुदिश जो है वेक्टर होगा। तो हमें ये पता लग गया और ये आपके पास ग्रेड एफ है, तो मैं लिख सकता हूं कि जो ये ये डी आर हो जाएगा D X I cap D Y J cap D Z K cap. ये जो है ये क्या है, स्पर्श तल के अनुदिश सदिश है। तो हमें क्या किया, सबसे पहले function of X Y Z आपको सी बर ये तो दिया हुआ है, पृष्ठ है, और इसका आपने करा आंशिक अवकलन, del F by del X into D X, del F by del Y into D Y, del F upon del Z into D Z, क्योंकि फंक्शन एक्स वाई जेड में है, बराबर सी कांस्टेंट का जीरो कर दिया। दो सदिशों के डॉट प्रोडक्ट के रूप में लिख दिया, I del F by del X plus J del F by del Y plus K del F by del Z dot D X I plus D Y J plus D Z K बराबर जीरो। इन दो का डॉट प्रोडक्ट जीरो है, ठीक है। हमने कहा डेल एफ क्या है, ग्रेड एफ कह लो, ग्रेड एफ ये होता है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, हमें पता है। ये जो लिखा है मैंने लिखा यहाँ पे देखिए कि पृष्ठ एफ एक्स वाई जेड बराबर सी पर कोई वेरिएबल पॉइंट है पी, आर सदिश बराबर X I Y J Z K, तो इसका अवकलन करते हैं तो क्या आता है, डी आर सदिश बराबर D X I cap plus D Y J cap plus D Z K cap. और ये डी आर क्या है, टेंजेंशियल वेक्टर है, मतलब स्पर्श तल के अनुदिश सदिश है। तो स्पर्श तल के अनुदिश सदिश डी आर पता लग गया, और हमें पता है कि दोनों का dot product del F dot D R बराबर जीरो है, मतलब ग्रेड एफ लंबवत है डी आर के, ये हमें पता लग गया। तो हमें ये पता है कि दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो है, तो ग्रेड एफ जो है परपेंडिकुलर है डी आर के। चूंकि डी आर जो है वो क्या है, स्पर्श तल के अनुदिश सदिश है तथा ग्रेड एफ इसके लंबवत सदिश होगा, अर्थात ग्रेड एफ जो है ग्रेड एफ जो है कि पृष्ठ एक्स वाई जेड बराबर सी के अभिलंबिक या नॉर्मल अभिलंबिक दिशा में सदिश होगा। तो ये आपने इसको पहले प्रूव किया है। एक बार और ध्यान से देख लें। वेक्टर कैलकुलस की बात हम कर रहे थे और इस वेक्टर कैलकुलस के अंदर हम इससे पहले ग्रेडियंट के बारे में अच्छे से पढ़ चुके हैं कि जो ग्रेडियंट है नॉर्मली क्या होता है। ग्रेड एफ, ग्रेड केवल डेल्टा या नेबला जिसको हम कहते हैं, ग्रेड होता है I del by del x plus j del upon del y plus k del upon del z, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और जैसे ही उसके आगे फंक्शन एफ लगाते हैं ग्रेड एफ, तो वो एक सदिश बन जाता है और उसको लिख देते हैं I del f by del x plus j cap del f by del y plus k cap del f upon del z, या शॉर्ट में summation I del f upon del x, short में ये लिख सकते हैं। और उससे रिलेटेड हमने काफ़ी क्वेश्चंस भी किए जो प्रीवियस ईयर में आए हुए भी हैं। अब हम बात कर रहे हैं कि डायरेक्शन ऑफ ग्रेडियंट यानी प्रवणता की दिशा, ये भी हमें पता होनी चाहिए क्योंकि इसके बारे में भी पूछते हैं। तो हमने कहा कि कोई भी सरफेस या पृष्ठ है function of x y z बराबर सी, और हमें क्या हम कहते हैं कि ग्रेडियंट ग्रेड एफ जो है वो एक ऐसा वेक्टर है जो उस पृष्ठ के तल के लंबवत होता है, यानी direction of gradient is always normal to the surface, कि ग्रेडियंट की जो डायरेक्शन है वो हमेशा क्या होगी, तल के लंबवत होगी। उसके लिए हमने क्या किया, इसको हमने प्रूव किया।
Function of x y z बराबर सी दिया हुआ था, आपने इसका आंशिक अवकलन कर दिया, क्योंकि एक्स वाई जेड का फंक्शन है तो बेसिक अवकलन हम जानते हैं, पहले एक्स के सापेक्ष किया, फिर वाई, फिर जेड, और बराबर कांस्टेंट है तो जीरो। फिर हमें पता है कि दो सदिशों का डॉट प्रोडक्ट में आई वाले गुणांक आई कैप के गुणांक आई कैप में गुणा होते हैं, जे कैप वाले जे में होते हैं, के कैप वाले के में होते हैं। तो ये गुणा ही किए हुए हैं, तो मैंने पता है ये आई कैप का, ये जे कैप का, ये के कैप का है, तो लिख दिया। तो और ये भी आई का, ये जे का और ये के का है, तो ये आपने लिख दिया। तो आपने दोनों का डॉट प्रोडक्ट लिख दिया। ये तो हमें पता है ग्रेड एफ होता है, I del f by del x plus j del f by del y plus k cap del f upon del z. और ये जो है ये क्या है, ये टेंजेंशियल वेक्टर है, क्योंकि कोई भी वेरिएबल पॉइंट are हम लेते हैं x i plus y j plus z k, तो डी आर क्या होता है, d x i cap d y j cap d z k cap. तो स्पर्श समतल के अनुदिश ये एक सदिश है। और हमने देखा कि ये तो हो गया ग्रेड एफ, ये हो गया डी आर वेक्टर, दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो है, यानी ग्रेड एफ परपेंडिकुलर होगा डी आर। अब हमें ये पता है कि डी आर जो है वो टेंजेंशियल वेक्टर है, यानी स्पर्श तल के अनुदिश सदिश है। तो ग्रेड एफ क्या होगा, उसके लंबवत सदिश है, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट है। तो स्पर्श तल के लंबवत सदिश मतलब अभिलंबिक सदिश है, यानी ग्रेड एफ की जो डायरेक्शन होगी वो उस पृष्ठ एफ एक्स वाई जेड बराबर सी के तल के लंबवत दिशा में होगी। ये बात हमने कही है, हमने प्रूव भी कर दी और हमें डायरेक्ट ध्यान भी रखना है। तो आप इसको नोट कर लीजिए पहले। तो आपने देख लिया यहां तक। अब हम बात करना चाह रहे हैं आगे डायरेक्शनल, या पहले इस पे देखिए क्वेश्चन कर लेते हैं कि हमें इसकी दिशा में सदिश कैलकुलेट करना है। ये देखिए पहले एक क्वेश्चन कर लेते हैं अपन, फिर आगे पढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या लिखा है कि पृष्ठ four x z cube minus तीन x square y square z बराबर चालीस पर स्थित बिंदु पर पृष्ठ के अभिलंब इकाई सदिश आपको चाहिए। तो हमें ये पता है, क्या पता है कि पृष्ठ के अभिलंब जो सदिश होता है वो ग्रेड एफ होता है। इसको मैं एफ मान लूं, चूंकि किसी पृष्ठ function of x y z बराबर सी के अभिलंब सदिश क्या होता है, ये होता है ग्रेड एफ, ये हमें पता है। फिर इकाई सदिश निकालना है तो इसके परिमाण का भाग लगा देंगे। तो कैसे करेंगे, ग्रेड एफ क्या होता है, ग्रेड एफ जो होता है I del f by del x plus j del f by del y plus k del f by del z, ये हमें पता है। फंक्शन आपका ये मान लो, तो आप इसको लिख लो, क्या आएगा I del by del x of चार एक्स जेड क्यूब, या सीधा ही कर दे पूरा लिखने की बजाय, तो आई पड़ा है, इस पूरे का फंक्शन क्या है आपका, फंक्शन आपका हो जाएगा four x z cube minus तीन x square y square z minus चालीस बराबर जीरो। ये आपके पास आपका फंक्शन है। अब इसका del f by del x करना है, मतलब x के सापेक्ष अवकलन करना है, आंशिक अवकलन। जब हम x के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो y और z को जीरो मानते हैं, ये हमें पता है, मतलब y और z अचर मानते हैं, तो उसके उसका अगर x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो जीरो आएगा। तो देखिए पहले इसका किया तो फोर जेड क्यूब, ये तो कांस्टेंट हो गया, x का हो गया वन, ठीक है। आगे है माइनस तीन वाई स्क्वायर पड़ा है, z भी पड़ा, ये तो कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का किया तो into two x minus constant का जीरो। ये पूरा फंक्शन था, इसका x के सापेक्ष हमने आंशिक अवकलन किया। दोबारा देखें, फोर जेड क्यूब लिखा, अचर पद है ये तो, और x का अवकलन वन हो गया, माइनस तीन वाई स्क्वायर जेड पड़ा है, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो गया, माइनस चालीस का जीरो, ये आई कैप हो गया, इसका अवकलन del f by del x j, अब del f upon del y करना है, तो यहां देखो चार एक्स जेड क्यूब है, मतलब y नहीं है, तो ये y के अलावा बाकी तो अचर होता है, तो इसका अवकलन हो जाएगा जीरो, माइनस तीन एक्स स्क्वायर जेड पड़ा है और वाई स्क्वायर का अवकलन करिए कितना हो जाएगा टू वाई, और चालीस का जीरो, और plus k cap, del f upon del z करना है, तो z के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो x और y को अचर पद मानेंगे, तो इसका किया four x into z cube का तीन जेड स्क्वायर, फिर माइनस तीन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर अचर, z का z के सापेक्ष हो गया वन और माइनस जीरो। तो ये आपने निकाल दिया del f by grade f आ गया आपके पास। अब आपको इस पॉइंट पे चाहिए, ग्रेड एफ का मान इस पॉइंट पर चाहिए, तो आप कर दो कि ग्रेड एफ पॉइंट क्या दे रखा है, दो माइनस एक दो, दो माइनस एक और दो पे चाहिए, तो मान रख दो इसके अंदर, x का मान दो, y का मान माइनस एक, z का मान दो। तो आई कैप पड़ा है, यहां रखा आपने दो, तो चार इंटू दो का क्यूब, दो का क्यूब लिख दूं एक बार, चलो लिख देता हूं, ये लिख दिया, माइनस तीन इंटू दो छः, एक्स, एक्स का मान है दो, फिर y का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर और z यानी कि दो, ये हो गया कंप्लीट। प्लस j तीन इंटू दो माइनस छः, एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का मतलब चार, y का मतलब माइनस एक और z का मतलब दो, ये लिख दिया, ये भी हो गया। प्लस के कैप चार इंटू तीन बारह, x का मान दो है, दो रख दिया, फिर z square है, z square दो का स्क्वायर हो गया चार, माइनस तीन, एक्स स्क्वायर यानी कि चार और वाई स्क्वायर मतलब माइनस वन का स्क्वायर। तो फाइनली क्या आया देखिए ध्यान से, दो का क्यूब आठ, आठ इंटू चार हो गया बत्तीस, आई कैप बत्तीस, ये माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन हो गया, तो दो दूनी चार, चार इंटू छः चौबीस, तो माइनस चौबीस आया, प्लस जे डबल माइनस से प्लस छः इंटू चार चौबीस इंटू दो हो गया अड़तालीस। और इसको देखें इधर क्या हो जाएगा, बारह इंटू दो चौबीस प्लस के कैप है ये, चौबीस इंटू चार नाइन्टी सिक्स माइनस, ये तो प्लस हो गया बारह, तो कितना आया देखो, चौबीस और आठ बत्तीस होता है, तो आठ आई प्लस अड़तालीस जे और एटी फोर के, ये आपने मान निकाल दिया, आठ आई प्लस अड़तालीस जे और प्लस एटी फोर के। हमें चाहिए पृष्ठ के अभिलंब इकाई सदिश, ग्रेड एफ का मान आपके पास आ गया। इसको मैं आगे अगले स्टेप में दोबारा लिख देता हूं। आपने कहा कि ग्रेड एफ एट पॉइंट है टू माइनस वन और टू, कितना है आठ आई प्लस अड़तालीस जे प्लस चौरासी के, आठ आई प्लस अड़तालीस जे प्लस चौरासी के, आठ इसमें कॉमन ले लिया तो आठ तो नहीं ले पाएंगे, चार ही लेना पड़ेगा। तो ये टू आई हो जाएगा, चार का भाग इसमें लगाया तो बारह जे हो गया, प्लस इसमें चार का लगाया तो कितना हो जाएगा इक्कीस के। अब अपने को इसका परिमाण निकालना पड़ेगा। पहले परिमाण निकाला तो चार तो बाहर ही आ जाएगा और अंडर रूट इसका करा तो ये चार, बारह का एक सौ चौवालीस, इक्कीस का चार सौ इकतालीस, तो जोड़ लो चार सौ पैंतालीस और एक सौ चौवालीस, नौ आठ और पाँच, तो ये आ जाएगा आपके पास चार अंडर रूट फाइव eight nine. अब हमें चाहिए कि पृष्ठ के अभिलंब इकाई सदिश, तो पृष्ठ के अभिलंब इकाई सदिश क्या हो जाएगा? आपने कहा कि ग्रेड एफ बटे ग्रेड एफ का परिमाण, तो ग्रेड एफ आपके पास है चार, दो आई प्लस बारह जे प्लस इक्कीस के अपॉन चार under root five eight nine, चार कट गया और ये आपके पास आंसर आ गया। तो आंसर कौन सा है? यही है, ये आपके पास आंसर आ गया। अब आप सोच रहे हो सर इतना लंबा लंबा नहीं है, ये क्वेश्चन सॉल्व करने करके आपको डिटेल में एक एक स्टेप समझाया है। बाकी जब हमें बेसिक आंशिक अवकलन आता है तो ज़्यादा समय नहीं लगेगा। एक बार दोबारा रिपीट करता हूँ, ध्यान से समझिए। सबसे पहले आपको फंक्शन दिया था, उसके इस बिंदु पर पृष्ठ के अभिलंब इकाई सदिश चाहिए। तो पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि किसी पृष्ठ के अभिलंब सदिश कौन सा होता है, वो होता है ग्रेड एफ। ग्रेड एफ की जो दिशा होती है वो किसी पृष्ठ के अभिलंब दिशा में या लंब दिशा में होती है। तो पहले ग्रेड एफ निकालना है, ग्रेड एफ निकाल के उस पॉइंट पे निकालना है, तो सदिश आ गया, और फिर उसका इकाई सदिश निकालना है, क्योंकि हमें अभिलंब इकाई सदिश ही पूछा है, तो उसके परिमाण का भाग लगा देंगे। तो पहले मेन काम है ग्रेड एफ निकालना, और ग्रेड एफ में मैंने कैलकुलेशन अच्छे से समझाने के लिए किया है, बाकी तो डायरेक्ट का काम है। कैसे, ध्यान दीजिए। पहले मैंने फंक्शन को लिखा, ग्रेड एफ क्या होता है, I del f by del x plus j del f by del y plus k cap del f upon del z. तो पहले x के सापेक्ष इसका आंशिक अवकलन करना है, तो y और z constant मानते हुए x के सापेक्ष अवकलन करना है सिंपली। तो फोर जेड क्यूब पड़ा है, x का एक हो गया, माइनस तीन वाई स्क्वायर जेड पड़ा है, एक्स स्क्वायर का two x minus zero into i cap लिख दिया, प्लस जे, अब इसका y के सापेक्ष करना है तो ये तो जीरो हो गया, माइनस तीन एक्स स्क्वायर जेड पड़ा रहेगा, वाई स्क्वायर का टू वाई माइनस जीरो, ये आ गया जे के गुणा में, plus k del F by del z, z के सापेक्ष करना है तो x और y को अचर पद मानेंगे। तो फोर एक्स जेड क्यूब का हो गया तीन जेड स्क्वायर माइनस तीन x square y square constant है, जेड का वन माइनस जीरो, तो ये आपने यहाँ लिख दिया। फिर इसमें आपने टू माइनस वन और टू पे मान चाहिए तो वैल्यू रख दी। वैल्यू रखने से हमारा ग्रेड एफ आया, ये पड़ा ग्रेड एफ आपके पास आ गया आठ आई प्लस अड़तालीस जे प्लस चौरासी के। तो इसमें आपने चार कॉमन ले लिया, चार कॉमन लेने से ये बना। अब इसका परिमाण निकाला, ये आया, और अभिलंब इकाई सदिश ग्रेड एफ बटे ग्रेड एफ का परिमाण होता है। तो जैसे डिवाइड किया दो आई प्लस बारह जे प्लस इक्कीस के अपॉन फाइव एट नाइन, तो ये आपके सामने दो आई प्लस बारह जे प्लस इक्कीस के अपॉन फाइव एट नाइन, ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए, the directional derivative of a surface function of x y z equal to c at point P x y z in the direction of A cap is d f by d s is equal to grad f dot A cap। क्या लिखा है ध्यान दे, मैंने कहा कि डायरेक्शनल डेरिवेटिव किसी surface F x Y Z के किसी पॉइंट पर जो डायरेक्शनल डेरिवेटिव है उसका ए कैप की दिशा के अंदर क्या होगा, D F by D S होगा, grad F dot A cap बराबर grad F dot A cap. Hindi में लिखता हूं, ध्यान दीजिए। किसी पृष्ठ function of x y z बराबर सी के किसी बिंदु पी एक्स वाई जेड पर दिक दिशीय अवकलज या दिक अवकलज भी कह देते हैं, सदिश ए कैप की दिशा में सदैव डी एफ बटा डी एस बराबर grad F dot A cap, grad F dot A cap से दर्शाते हैं। अर्थात डी एफ बटा डी एस क्या है? डी एफ बटा डी एस जो है आप कह सकते हो कि ग्रेड एफ का ए कैप पर प्रक्षेप यानी प्रोजेक्शन है। आपको याद हो वेक्टर के अंदर हमने पढ़ा था कि एक सदिश का दूसरे सदिश पर प्रोजेक्शन, ए वेक्टर का बी वेक्टर पर, हमने वेक्टर में पढ़ा था एक सदिश का दूसरे सदिश पर प्रक्षेप, projection of vector A on vector B, A dot B upon B का मैग्नीट्यूड, ए का बी पर प्रक्षेप था ए डॉट बी कैप। तो वैसा ही है कि जो दिक दिशीय अवकलज है या डायरेक्शनल डेरिवेटिव है किसी फंक्शन एक्स वाई जेड बराबर सी के किसी पॉइंट पर पी एक्स वाई जेड पर किसी वेक्टर की डायरेक्शन में हमें चाहिए, तो हम क्या कहेंगे कि ग्रेडियंट एफ निकाल के उसका ए कैप जो जिस वेक्टर की डायरेक्शन में हमें डायरेक्शनल डेरिवेटिव चाहिए तो उस पर प्रोजेक्शन लेंगे, तो क्या आएगा grad F dot A cap. इसमें ये एस क्या है जरा आप देख सकते हो, ये तो है function of X Y Z बराबर सी। इसके अंदर हम एक पॉइंट लेते हैं, फिक्स पॉइंट ले लिया ए, और एक वेरिएबल पॉइंट ले लिया मैंने पी, पी ले लिया एक्स वाई जेड और ये ले लिया एक्स not, why not और जेड not. इन दोनों के बीच जो डिस्टेंस है उसको हम नॉर्मली एस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो क्या कह रहे हैं थोड़ा गौर से सुने, बहुत इजी चीज है और इस पे क्वेश्चन आता है। हम ये कह रहे हैं कि कोई पृष्ठ आपको दिया गया है function of X Y Z बराबर सी, उसके किसी बिंदु पी एक्स वाई जेड पर दिक दिशीय अवकलज दिक दिशीय अवकलज या डायरेक्शनल डेरिवेटिव किसी वेक्टर ए कैप की डायरेक्शन में चाहिए। पृष्ठ आपको दे रखा है function of x y z बराबर सी, उसके किसी पॉइंट पर पी एक्स वाई जेड पर डायरेक्शनल डेरिवेटिव या दिक दिशीय अवकलज, उसको मान हमें किसी वेक्टर की डायरेक्शन में चाहिए, किसी सदिश की दिशा में चाहिए, तो हम क्या करेंगे, ग्रेड एफ कैलकुलेट करेंगे और ग्रेड एफ का उस सदिश की दिशा में या उस सदिश पर हम प्रक्षेप निकालेंगे, यानी grad f dot a cap. तो d f by d s क्या हो जाएगा, ग्रेड एफ का ए कैप पर या उस वेक्टर ए पर प्रक्षेप प्रोजेक्शन निकालना है। तो d f by d s हो गया grad f dot a cap, grad f dot a cap. तो ये हमें ध्यान रखना है कि कोई भी पृष्ठ दे रखा है उसके किसी point P x y z पर डायरेक्शनल डेरिवेटिव या दिक दिशीय अवकलज का किसी सदिश की दिशा में कैलकुलेशन चाहिए, तो हम क्या करेंगे, दिक दिशीय अवकलज निकालने के लिए ग्रेड एफ कैलकुलेट करेंगे, ग्रेड एफ का उस सदिश पर प्रक्षेप निकालना है, मतलब grad f dot a cap calculate करना है। ये होता है d f by d s, दिक दिशीय अवकलज। तो देखिए इसमें, इस पे अपन क्वेश्चन करते तो बात समझ में आए। ये ध्यान दीजिए, एक क्वेश्चन लिखा है, इस बिंदु पर फंक्शन ये दे दिया का इस वेक्टर की दिशा में दिक अवकलज, दिक दिशीय अवकलज या दिक अवकलज एक ही बात है, ध्यान रखना। तो क्या करना पड़ेगा, मैंने कहा कि कॉन्सेप्ट क्या था कि पृष्ठ एफ एक्स वाई जेड बराबर सी के किसी बिंदु पी एक्स वाई जेड पर दिक अवकलज यानी कि डायरेक्शनल डेरिवेटिव की वैल्यू हमें चाहिए, मतलब d f by d s चाहिए। क्या होगा वो, बराबर d f upon d s कह सकता हूं। ये क्या है, ग्रेड एफ का ए वेक्टर पर प्रक्षेप, या यूं कहूं कि grad F dot A cap करना है या grad F dot A cap करना है। ये हमारे पास कॉन्सेप्ट है कि कोई भी पृष्ठ के किसी पॉइंट पर दिक अवकलज या दिक दिशी अवकलज या डायरेक्शनल डेरिवेटिव यानी d F upon d S चाहिए तो वो क्या होता है, ग्रेड एफ का उस वेक्टर पर प्रोजेक्शन या प्रक्षेप होता है। वेक्टर बेसिक में टेन प्लस टू वाले में वेक्टर जब हमने पढ़ी थी उसमें हमने बात करी थी ए वेक्टर का बी वेक्टर पर प्रक्षेप या projection, A dot B cap लिखा था, तो वही कॉन्सेप्ट यहाँ यूज कर लीजिए। तो ये अपने पास है grad F dot A cap. तो हमारे पास सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, ग्रेड एफ निकालना पड़ेगा। क्या होता है, I del F by del X plus J del F by del Y plus K del F upon del Z. तो डायरेक्ट कर सकते हैं आई एक्स के सापेक्ष जब हम इसका अवकलन करेंगे तो y और z को कांस्टेंट मानना है, अचर मानना है। तो i cap into x के सापेक्ष किया तो y अचर है तो y into x का हो गया वन प्लस वाई जेड का जीरो प्लस z पड़ा है गुणा में x का एक, ये आई कैप आ गया प्लस j। आप देखिए y के सापेक्ष कर रहे हैं तो x constant है, y का एक हो गया, प्लस z constant है, y का एक हो गया, z x constant है जीरो हो जाएगा, प्लस k cap z के सापेक्ष x y तो कांस्टेंट है जीरो, y छोड़ दिया कांस्टेंट है, z का एक हो गया, x constant है, z का एक हो गया, तो ये अपने पास आ गया। अब इस पॉइंट पे चाहिए तो ग्रेड f point आपके पास है वन टू जीरो, इस पे मान चाहिए तो निकाल लीजिए। तो i cap y plus z है तो y plus Z का मतलब आई कैप दो plus zero plus j x plus z है तो x plus Z करोगे तो one plus zero plus k cap, x plus y है तो एक प्लस दो, तो कितना आया दो आई प्लस जे और प्लस थ्री के, ये आपके पास आया। ठीक है, अब क्या करना है अपने को, ये ग्रेड एफ आ गया और ए वेक्टर आपको दिया हुआ है, ए वेक्टर है आई प्लस टू जे और plus two k. A cap निकाल लीजिए। ए कैप क्या होता है, ए वेक्टर बटे ए का परिमाण मैग्नीट्यूड। तो i plus two j plus two k upon under root एक प्लस चार प्लस चार, तो एक बटा तीन i plus two j plus two k.
किया क्या है, ये तो मैंने डेफिनेशन दोबारा लिखी है ताकि आपको ध्यान आ जाए कि दिक अवकलज या दिक दिशीय अवकलज या डायरेक्शनल डेरिवेटिव कैसे कैलकुलेट करते हैं। डी एफ बटा डी एस होता है और वो ग्रेड एफ का उस वेक्टर ए पर जिसकी डायरेक्शन में हमें कैलकुलेट करना है उस पर प्रोजेक्शन या प्रक्षेप होता है, तो D grad F dot A cap होता है। तो ये हमें निकालना है। तो पहले ग्रेड एफ निकाला, इसका I del F by del x plus j del F by del y plus k del F upon del z निकालना है। तो बेसिक हमें निकालना आता है, हमने कैलकुलेट करके एक्स वाई जेड की जगह जो पॉइंट दे रखा है वो रख दिया। ए वेक्टर ये है, इसकी दिशा में चाहिए, इसका इकाई सदिश निकाल लिया। अब हमें करना क्या है, केवल फॉर्मूला लगाना है। तो आपने कहा डी एफ बटा डी एस, यानी उसकी दिशा में, उस वेक्टर ए की दिशा में दिक अवकलज या दिक दिशी अवकलज चाहिए, तो grad F dot A cap होगा। ग्रेड एफ क्या है देख लीजिए, ग्रेड एफ आपके पास है दो आई प्लस जे प्लस तीन के, दो आई प्लस जे प्लस तीन के, और डॉट ए कैप आपके पास है एक बटा तीन आई प्लस टू जे और प्लस टू के। जैसे ही कैलकुलेट किया एक बटा तीन तो बाहर आ गया, आई वाले को आई से गुणा किया तो टू आया, जे वाले को जे वाले से गुणा किया तो टू आया, के वाले को के से किया तो छः आया। तो ये हो गया दस बटा तीन, ये आपका आंसर आ गया। तो दस बटा तीन कौन सा है, ये वाला। तो आप देख सकते हो दिक दिशीय अवकलज क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो मैंने आपको बता दिया। एक क्वेश्चन और देखें इसका। ये देखिए क्वेश्चन लिखा है कि बिंदु एक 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 पर फंक्शन ये दे रखा है कि दिक अवकलज निम्न सदिशों की दिशा में ज्ञात करिए। इसको हमें करना है। तो सबसे पहले तो हमें पता है, पहले तो हम क्या करेंगे, डेफिनेशन बार बार लिखेंगे ताकि वो आपको ध्यान रह जाए, दिमाग में छप जाए। क्या कहा था कि function of x y z बराबर सी के बिंदु पी एक्स वाई जेड पर दिक अवकलज, दिक अवकलज का मतलब है डायरेक्शनल डेरिवेटिव, डायरेक्शनल डेरिवेटिव क्या होता है, डी एफ बटा डी एस होता है, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो ये क्या होगा, D F by D S, ये बताया था grad F dot A cap बताया था, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो पहले तो ग्रेड एफ निकाल लेते हैं, फिर तीन पार्ट है। तो ग्रेड एफ जो होता है I del F by del x plus J del F by del y plus K del F by del z, ये हमें निकालना है। तो आई एक्स के सापेक्ष इसका अवकलन करना है तो वाई और जेड अचर होगा, तो वाई और जेड अलग अचर कर दिया into one plus J. Y के सापेक्ष करना है तो एक्स और जेड को कांस्टेंट मानना है, तो एक्स और z constant into one plus K del F by del z, z के सापेक्ष करेंगे तो एक्स वाई को कांस्टेंट मानेंगे, तो एक्स वाई इंटू वन, तो ये ग्रेड एफ आ गया। पॉइंट चाहिए अपने को दिया हुआ है, grad F at point one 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 पे चाहिए, तो वन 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 यहाँ रखोगे तो क्या आएगा, वन इंटू वन, तो ये I plus J plus K आ गया। अब पहले में आपको दे रखा है ए वेक्टर बराबर आई कैप, तो आई कैप की दिशा में दिक अवकलज क्या होगा, grad F dot A cap बताया, तो ग्रेड एफ तो आपने निकाला पड़ा है, I plus J plus K dot, इकाई सदिश चाहिए तो पहले से इकाई सदिश है तो सीधा आई कैप लिखना ही है, तो ये आ जाएगा I J dot I zero K dot I zero I dot I one, तो इसका आंसर आ गया वन। सेकंड आपने लिया ए वेक्टर दे रखा है जे, तो जे कैप की दिशा में दिक अवकलज क्या हो जाएगा, I plus J plus K dot J cap, तो ये भी वन ही आएगा क्योंकि I dot J zero, J dot J one, K dot J zero, तो ये भी वन ही आएगा आंसर। और तीसरा देखा, तीसरा है ए वेक्टर दे रखा है I plus J plus K, तो ए की दिशा में दिक अवकलज क्या हो जाएगा, दिक अवकलज हो जाएगा, फॉर्मूला तो अपने पास है ही, grad F dot A cap, तो ग्रेड एफ तो है I plus J plus K, A सदिश आपको दे रखा है I plus J plus K, इकाई सदिश चाहिए तो I plus J plus K बटे इसका परिमाण कितना होगा, रूट थ्री। तो डॉट प्रोडक्ट कर दीजिए, वन बाई थ्री रूट पड़ा है अंदर, और I dot I one, J dot J one, K dot K one, one plus one plus one, तो ये आ गया तीन बटा रूट तीन, तो आंसर कितना आएगा, रूट थ्री। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं कि किसी भी पृष्ठ के किसी बिंदु पर हम क्या निकाल सकते हैं, डायरेक्शनल डेरिवेटिव, दिक अवकलज हम ज्ञात कर सकते हैं। कैसे करना है उसको कहते क्या है डायरेक्शनल डेरिवेटिव को, डी एफ बटा डी एस। और एस क्या है यहाँ पे, एफ क्या है, एफ तो है पृष्ठ की समीकरण function of X Y Z बराबर सी, और एस क्या है, एस उस पृष्ठ पर स्थित एक पॉइंट है चर बिंदु पी एक्स वाई जेड और एक है fix point X naught Y naught Z naught, उसके बीच की जो डिस्टेंस है वो एस है। तो उसके अकॉर्डिंग हमें डी एफ बटा डी एस निकालना है, तो grad F dot A cap होता है। तो ग्रेड एफ हमें निकालना आता है, ए हमें जिस वेक्टर की दिशा में निकालना है उसको ए मानना है, उसका इकाई सदिश निकाला और सिंपल डॉट प्रोडक्ट हमने कर लिया है। तो आप इसको नोट कर सकते हैं। हाँ जी, देखिए आगे नेक्स्ट एक छोटी थ्योरम और है कि यदि पृष्ठ एफ एक्स वाई जेड बराबर सी के किसी बिंदु पी एक्स वाई जेड पर लंबवत इकाई सदिश एन कैप है जो एफ के वर्धमान दिशा में है तथा एन पृष्ठ के चर बिंदु पी व अचर बिंदु ए के मध्य की दूरी है, तो ग्रेड एफ बराबर डी एफ बटा D N into N cap. ये हमें प्रूव करना, ये एक थ्योरम है, प्रमेय है।
कई बार क्या होता है स्टेटमेंट पूछ लेता है, इसलिए हमें जो छोटी छोटी थ्योरम्स है वो पढ़नी है। देखो वेक्टर कैलकुलस में टोटल पांच क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखना। उन पांच में से कम से कम तीन क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आप फटाफट तीस से पचास सेकंड साठ सेकंड के अंदर कर पाओगे इजीली, क्योंकि जो कॉलेज वाले सिलेबस के अंदर पचास परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन नॉर्मली क्या होते हैं, स्टेटमेंट की फॉर्म में होते हैं, क्योंकि बड़े क्वेश्चन और लेंदी क्वेश्चन नहीं पूछ सकते और पूछेंगे तो हम कर नहीं पाएंगे, पहली बात तो ये। तो वहाँ पे थ्योरम का स्टेटमेंट पूछ लिया, या जैसे अपन ने पीछे वाले जो सदिश जो अपने ग्रेड एफ पढ़ा है उससे रिलेटेड जो एक एक दो दो लाइन के क्वेश्चन थे, ग्रेड एफ का हमने कैलकुलेशन किया था तो उससे रिलेटेड सवाल अपन ने देखे भी हैं। तो छोटे छोटे क्वेश्चंस इसमें जो भी संभावित बनते हैं वो हमें अच्छे से कवर करने हैं। उसमें कई बार हमें थोड़ा सा जो बड़े क्वेश्चन है दो चार वो भी करने पड़ेंगे ताकि प्रोसेस का पता लग जाए। और ओवरऑल इतना मैटर आपको दे दूं कि इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं पढ़ना पड़े और आपके क्वेश्चन पाँच में से पाँच करेक्ट होने की पॉसिबिलिटी पूरी बन जाए। तो ध्यान दीजिए, ये एक प्रमेय है। क्या कहता है, यदि पृष्ठ एफ एक्स वाई जेड बराबर सी के किसी बिंदु पी एक्स वाई जेड पर लंबवत इकाई सदिश एन कैप है तथा एफ के वर्धमान दिशा में है ये एन कैप, तथा एन है पृष्ठ के चर बिंदु पी और अचर बिंदु ए के बीच की दूरी। तो इस तरह से आपने मान लो कोई function of x y z बराबर सी ले लिया और इसमें आपने दो पॉइंट ले लिए। एक पॉइंट आपने ले लिया फिक्स पॉइंट ए ले लिया मान लो x naught y naught z naught, एक पी पॉइंट आपने ले लिया एक्स वाई और जेड, और एन क्या है, ये डिस्टेंस एन है। अब ये रिजल्ट हमें प्रूव करना है कि ग्रेड एफ जो है d f by d n into n cap होता है। तो जरा देखिए इसका प्रूफ कैसे करेंगे हम। हम ये जानते हैं कि डी एफ बटा डी एस जो है, ये हमने पढ़ा था डायरेक्शनल डेरिवेटिव या दिक अवकलज। क्या पढ़ा था हमने, ये था grad f dot a cap, ये पढ़ा था हमने, ठीक है। यहां एस की जगह क्या है, एस की जगह एन है। क्यों? एस मैंने क्या बताया था, एस यही बताया था कि पृष्ठ पर चर बिंदु और अचर बिंदु के बीच की दूरी है, और यहां पे पृष्ठ पर चर और अचर बिंदु के बीच की दूरी एन है, तो एस की जगह तो एन हो गया, तथा ए कैप की जगह एन कैप है, ये हमें पता है। तो क्या हो जाएगा आपके पास, आप देखो डी एफ बटा डी एन बराबर grad F dot N cap आ गया आपके पास। यहां तक तो आपने लिख दिया इक्वेशन, इसको मैं एक दे देता हूं। इसके बाद हम क्या जानते हैं, हम ये जानते हैं कि जो ग्रेड एफ है वो पैरेलल होगा एन कैप के। के कैसे गुरुजी, ऐसा कैसे हुआ? ग्रेड एफ क्या बताया था, ग्रेड एफ में हमने कहा था कि पृष्ठ के तल के लंबवत यानी अभिलंब दिशा में होता है ग्रेड एफ। ग्रेड एफ जैसे ये पृष्ठ है, इस पृष्ठ के लंबवत है, ठीक, ग्रेड एफ। और एन कैप अभी हमने क्या लिया, एन कैप भी हमने कहा पृष्ठ के लंबवत है, तो समांतर है। तो जो टेन प्लस टू वाली वेक्टर है उसमें हमने कहा था कि दो सदिश अगर परस्पर समांतर है तो ए बराबर लैम्डा बी। तो आपने कहा ग्रेड एफ बराबर लैम्डा एन कैप, ये हमें पता है। तो ये नंबर दो, ये अपन पिछली इक्वेशन में पुट कर दे, डी एफ बटा डी एन बराबर इस ग्रेड एफ की जगह हम क्या लिख देंगे, तो one and two implies D F बटा डी एन बराबर ग्रेड एफ की जगह हो गया lambda N cap dot N cap. तो ये इकाई सदिश है, तो A cap dot A cap one होता है, तो ये आ जाएगा आपके पास लैम्डा। ये इक्वेशन नंबर हो गई आपके पास तीन। तो ये लैम्डा का मान आपके पास आ गया। तो दो और तीन में देख लो, दो और तीन से आपने रखा तो ग्रेड एफ आया बराबर लैम्डा का मान यहां रख दूं तो डी एफ बटा D N into N cap. तो यही रिजल्ट हमें चाहिए था, ये रिजल्ट हमारे पास आ गया। तो एक मिनट देखिए, दोबारा रिपीट करता हूं क्या कहता है ये थ्योरम। कहती है कि यदि पृष्ठ एफ एक्स वाई जेड बराबर सी के किसी बिंदु पी एक्स वाई जेड पर लंबवत इकाई सदिश एन कैप है जो एफ की इंक्रीजिंग डायरेक्शन में है, और एन पृष्ठ के चर बिंदु और अचर बिंदु के बीच की दूरी है, तो ग्रेड एफ है डी एफ बटा D N into N cap. तो एन है ये लिख दिया और ये पृष्ठ आपने ले लिया। तो आप देखो, आप इसको प्रूव करना है, तो हम पहले से क्या जानते हैं, हम दिक अवकलज या दिक दिशीय अवकलज या डायरेक्शनल डेरिवेटिव जानते हैं कि डी एफ बटा डी एस क्या होता है, grad F dot A cap होता है। एस क्या है, एस होता है फिक्स पॉइंट और वेरिएबल पॉइंट के बीच की डिस्टेंस, यहां पे उसको एन कहा है, तो एस की जगह तो एन लिख देंगे, और साथ में ए कैप की जगह यहां पे क्या आ जाएगा, एन कैप आ जाएगा। तो आपने कहा डी एफ बटा डी एन बराबर grad F dot N cap हो गया। अब हमें पता है कि ग्रेड एफ जो है और वो एन कैप, ये दोनों परस्पर पैरेलल या समांतर है। क्यों? एन कैप आपने कहा इस सवाल में लिखा है, देखो तल के लंबवत इकाई सदिश ये रहा, और ग्रेड एफ भी क्या होता है, अभिलंबिक सदिश ही होता है, तल के लंबवत ही होता है। तो दो सदिश पैरेलल हो गए, तो पैरेलल हो गए तो ग्रेड एफ और एन कैप समांतर है। तो आपने कहा ग्रेड एफ बराबर लैम्डा एन कैप, और यहां पे रखा lambda N cap dot N cap, तो N cap dot N cap one हो गया। तो ग्रे डी ये अपने पास डी एफ बटा डी एन बराबर आ गया लैम्डा, ये आ गया अपने पास लैम्डा, ये लैम्डा का मान यहां वापस रख दिया, तो ग्रेड एफ क्या हो गया, डी एफ बटा D N into N cap, ये हैंस प्रूव्ड हो गया। तो एक तो ये स्टेटमेंट, और साथ में एक चीज इसमें और जोड़ देता हूं, क्या कि ग्रेड एफ की दिशा दिक अवकलज या दिक दिशी अवकलज कुछ भी बोल दीजिए, अवकलज डी एफ बटा डी एस की दिशा में होता है। और आपने इसमें यह कहा कि दिक अवकलज का अधिकतम मान क्या होता है, अधिकतम मान डी एफ बटा डी एस मैक्सिमम चाहिए, तो ये होता है डी एफ बटा डी एन का मैग्नीट्यूड, डी एफ बटा डी एन का मैग्नीट्यूड, या कहूं ग्रेड एफ का परिमाण ही होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत बार पूछ लेता है, तो सीधा सीधा स्टेटमेंट वाली चीजें ज्यादा पूछता है पेपर में, तो इसका ध्यान रखना है। तो दिक अवकलज का अधिकतम मान कितना होता है, डी एफ बटा डी एस मैक्सिमम, ये होता है D F by D N का मैग्नीट्यूड या ग्रेड एफ का परिमाण होता है। ये हमें अच्छे से ध्यान रखना है। तो देखिए इस पे एक क्वेश्चन करते हैं। ये देखिए क्वेश्चन है, क्या पूछा है, फंक्शन दे रखा है x square minus two y square plus four z square के बिंदु वन वन माइनस वन पर सदिश two i plus j minus k की दिशा में दिक अवकलज बताइए। एक चीज तो ये पूछी है, चार ऑप्शन दिए, और दिक अवकलज का अधिकतम मान, दो सवाल है, पूछेगा एक ही। तो ये तो हमने ऑलरेडी खूब क्वेश्चन किए हैं, फटाफट कर लेते हैं।
तो पहले तो मुझे ग्रेड एफ निकालना पड़ेगा। ग्रेड एफ क्या होता है, I del f by del x plus j del f by del y plus k del f by del z। क्या हो जाएगा, इसका पहले x के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो y और z को कांस्टेंट लेना है, तो x square का टू एक्स हो गया, y और z का जीरो हो जाएगा, प्लस j y के सापेक्ष करना है तो x और z को कांस्टेंट लेना है, ये दोनों जीरो, इसका हो जाएगा y square का दो वाई तो माइनस चार वाई आ जाएगा, और प्लस के कैप z के सापेक्ष करेंगे तो x और y अचर, ये जीरो, z square का टू जेड तो आठ जेड आ गया। अब हमें पॉइंट दे रखा है कि ग्रेड एफ एट पॉइंट है वन वन माइनस वन पे निकाल दो। पहले वन यहाँ रखा तो टू आई हो गया, यहाँ भी वन रखना है तो माइनस चार जे हो जाएगा, और यहाँ पे आपने माइनस वन रखना है तो माइनस आठ के हो जाएगा। ये आपने ग्रेड एफ निकाल दिया। और ए वेक्टर आपको दे रखा है किसकी डायरेक्शन में चाहिए, दो i plus j minus k, तो ए कैप क्या हो जाएगा, ए सदिश बटा ए का परिमाण, तो दो i plus j minus k बटे परिमाण निकालोगे तो चार प्लस एक प्लस एक, तो ए कैप आ गया एक बटा रूट छः दो i plus j minus k। तो आपने करना क्या है, तो function of x y z बराबर सी के बिंदु पी एक्स वाई जेड पर डायरेक्शनल डेरिवेटिव दिक अवकलज ए कैप की दिशा में क्या होता है, बताया था grad f dot A cap होता है। तो ग्रेड एफ तो आपने ये निकाला पड़ा, ग्रेड एफ ये पड़ा दो आई माइनस चार जे माइनस आठ के डॉट ए कैप ये पड़ा वन बाई रूट सिक्स दो i plus j minus k, तो एक बटा रूट छः तो बाहर आ जाएगा, दो इंटू दो हो गया चार, माइनस चार इंटू एक हो गया माइनस का चार, माइनस आठ इंटू माइनस एक हो गया प्लस का आठ, चार से चार कट गया, आठ बटा रूट छः आया आंसर। तो आठ बटा रूट छः ये इसका आंसर हो गया। अब आपसे पूछा है दिक अवकलज का अधिकतम मान, सेकंड पार्ट, दिक अवकलज का अधिकतम मान, दिक अवकलज का अधिकतम मान क्या होता है? ग्रेड एफ का मैग्नीट्यूड होता है। तो ग्रेड एफ कहाँ है? ग्रेड एफ आपने निकाला है, ये पड़ा, इसका परिमाण निकालना है। तो परिमाण है दो आई माइनस चार जे माइनस आठ के, तो अंडर रूट में चार प्लस माइनस चार का स्क्वायर सोलह और ये चौंसठ, चौंसठ छः सत्तर अस्सी, रूट चौरासी आ गया। रूट चौरासी का मतलब इक्कीस इंटू चार, तो two root twenty one answer आ जाएगा। तो बहुत इजी काम है, तो पता होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। टू रूट ट्वेंटी वन ये इसका क्या आ गया, अधिकतम दिक अवकलज का अधिकतम मान, maximum value of directional derivative. तो ये हमें ध्यान रखना है। और देख सकते हैं क्वेश्चन, ये देखिए क्वेश्चन, ये कह रहा है इसका इस बिंदु पर इसका इसकी दिशा में डायरेक्शनल डेरिवेटिव पूछा है। डायरेक्शनल डेरिवेटिव ज्ञात करो तथा दिक अवकलज का अधिकतम मान भी पूछ लिया कितना होगा। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ग्रेड फाई निकाल ले पहले। तो I del phi by del x, इसका x के सापेक्ष करेंगे तो तीन एक्स स्क्वायर आएगा, plus j del phi by del y तीन y square plus k del phi by del z तीन जेड स्क्वायर। पॉइंट आपको दे रखा है, तो ग्रेड फाई एट पॉइंट एक माइनस एक और दो पर चाहिए, तो वैल्यू रख दें इसके अंदर। पहले एक रखा तो ये तीन आई हो गया, माइनस एक रखा तो तीन जे हो गया, दो रखा दो का स्क्वायर चार, चार इंटू तीन हो गया बारह, ये आ गया बारह के, ग्रेड एफ आ गया। ए वेक्टर आपको दे रखा है i plus two j plus k, तो ए कैप क्या हो जाएगा, i plus two j plus k बटे में इसका परिमाण हो जाएगा रूट सिक्स। तो आप ये कह रहे हो कि दिक अवकलज या डायरेक्शनल डेरिवेटिव, दिक अवकलज का ए की दिशा में कैलकुलेट करना है, तो कितना हो जाएगा, ए की दिशा में चाहिए तो बताया था ग्रेड फाई, यहाँ एफ की जगह फाई है, डॉट ए कैप करना है तो कर दीजिए। ग्रेड फाई ये पड़ा तीन आई प्लस तीन जे प्लस बारह k dot I plus two j plus k upon root six. जैसे ही सॉल्व किया वन अपॉन रूट सिक्स आ गया, तीन इंटू एक तीन हो गया, तीन इंटू दो छः हो गया, बारह इंटू एक हो गया बारह, तो बारह और छः अट्ठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस बटा रूट सिक्स, ये आंसर आ गया अपने पास। और साथ में क्या पूछा है सेकंड पार्ट में, आपने कहा दिक अवकलज का अधिकतम मान, maximum value of directional derivative क्या बताया था आपको, डी एफ बटा डी एस मैक्सिमम पूछा है। तो आपने कहा ग्रेड एफ का परिमाण चाहिए, तो परिमाण किसका निकालना है, ग्रेड एफ ये पड़ा, ग्रेड एफ है, ग्रेड फाई है यहाँ पे, तीन आई प्लस तीन जे प्लस बारह के, तो कितना आएगा अंडर रूट में नौ प्लस नौ प्लस एक सौ चौवालीस बारह का, तो अंडर रूट में नौ और नौ अट्ठारह, एक सौ चौवालीस में अट्ठारह जोड़े, आठ और चार बारह, एक चार एक पाँच और एक छः, वन सिक्सटी टू, तो वन सिक्सटी टू आ गया रूट में इसका आंसर। तो इस तरह से हम अगर आपसे डायरेक्शनल डेरिवेटिव कहे निकालना तो वो निकाल सकते हो, और उसका अधिकतम मान पूछे तो वो भी हम ज्ञात कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन देखें, ये देखिए ये क्या कहता है हमें, इस पॉइंट पर इसका दिक अवकलज इसकी डायरेक्शन में बताओ, बताना आता ही है, और साथ में दिशा और परिमाण पूछा है। तो दिक अवकलज की दिशा हमें पता है ग्रेड एफ की दिशा ही होती है, और परिमाण निकालना है उसका तो हम आराम से निकाल लेंगे। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ग्रेड एफ निकालना है। तो ग्रेड एफ क्या होता है, I del F by del x, इसके सापेक्ष एक्स का अवकलन टू एक्स होएगा, प्लस जे डेल एफ बटा डेल वाई, इसका किया तो माइनस चार वाई हो गया, plus k del F by del z आठ जेड हो गया। तो हमें grad F at point one one minus one पे चाहिए, तो रख दो, यहाँ वन रखा तो टू आई, यहाँ वन रखा तो माइनस चार जे, यहाँ वन रखा तो माइनस आठ के आ गया, ग्रेड एफ आ गया। ए वेक्टर आपके पास इसकी डायरेक्शन में चाहिए तो दो i plus j minus k हो गया। ए कैप क्या हो जाएगा, दो आई प्लस जे माइनस के बटे इसका परिमाण कितना आएगा, चार प्लस एक प्लस एक, ये आ गया। तो आप कह दो कि दिक अवकलज या दिक दिशी अवकलज या डायरेक्शनल डेरिवेटिव ए कैप की दिशा में क्या बताया था, grad F dot A cap बताया था। तो ग्रेड एफ आपके पास पड़ा है, ग्रेड एफ ये पड़ा टू आई माइनस चार जे माइनस आठ के डॉट दो आई प्लस जे माइनस के बटा रूट सिक्स गुणा करा एक बटा रूट छः, दो इंटू दो हो गया चार, माइनस चार इंटू एक माइनस चार और प्लस आठ, ये कट गया, आठ बटा रूट छः इसका आंसर आ गया। और साथ में पूछा है दिक अवकलज की दिशा, दिक अवकलज की दिशा ग्रेड एफ की दिशा ही होती है, ग्रेड एफ की दिशा में। तो ग्रेड एफ क्या है वो लिख दो, ग्रेड एफ ये पड़ा टू आई माइनस चार जे माइनस आठ के, ये आंसर। और इसका परिमाण चाहिए, डी एफ बटा डी एस का परिमाण आप कह दो कि ग्रेड एफ का परिमाण होता है। तो ये क्या आएगा अंडर रूट में चार प्लस सोलह प्लस चौंसठ, तो चौंसठ सत्तर अस्सी चौरासी हो गया, एटी फोर, तो दो रूट इक्कीस हो जाएगा। इस तरह से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। और देख लीजिए आप, एक क्वेश्चन और लिखा है, ध्यान दीजिए। फलन एफ दे रखा है y upon x square plus y square, तो दिक अवकलज कैलकुलेट करना है जो x अक्ष से तीस डिग्री का कोण बनाए और जीरो कॉमा वन पॉइंट से पास हो, यानी दिक अवकलज हमें निकालना है जीरो कॉमा वन पॉइंट पर, और वो किस डायरेक्शन में, इस उस सदिश की डायरेक्शन में जो x अक्ष से तीस डिग्री का कोण बनाए। तो ध्यान दीजिए, पहले तो उसी सदिश की बात करें। ये पॉइंट है जीरो कॉमा वन और ये आपने स्ट्रेट ये पॉइंट है जीरो कॉमा वन, ये आपने तीस डिग्री का कोण बनाया। तो आप देखिए ये आर सदिश है, तो आर कॉस थीटा करोगे तो ये कितना होएगा, आर कॉस तीस, ये हो जाएगा आर साइन तीस। तो हम जानते हैं ना कि परिमाण आर है, क्षैतिज घटक होता है आर कॉस थीटा, ऊर्ध्वाधर घटक horizontal component r cos theta और vertical component r sine theta. ये आर साइन तीस आ गया। तो पहले ए लिखना है, ए सदिश क्या हो जाएगा और आर का मान अपने पास कैलकुलेट करना चाहें तो क्या हो जाएगा भाई, आपने ये अपने पास कॉस तीस है, ये हमें पता है, और ये है वन, ये अपने पास वन है, तो ये कॉस तीस और साइन तीस ही आएगा। आर का मान अपने को यही लेना पड़ेगा, तो ये अपने पास खाली कॉस तीस लिखना है और यहाँ भी ये, तो ये कॉस तीस और ये साइन तीस। तो ए क्या हो जाएगा, पहले क्षैतिज घटक कॉस तीस into i cap plus sine तीस इंटू जे कैप। कॉस तीस होता है रूट तीन बटा दो आई कैप और एक बटा दो जे कैप, तो ये ए कैप ही है एक्चुअल में, इकाई सदिश है, ऑलरेडी आप देख सकते हो। तो ये अपने पास आ गया। अब हमें ग्रेड एफ चाहिए पहले तो ग्रेड एफ होता है I del f by del x plus j del f by del y. Z तो है नहीं तो लिखने की जरूरत नहीं है, तो इसको बड़े ध्यान से करना पड़ेगा पहले तो। तो I del f by del x, इसका एक्स के सापेक्ष अवकलन करना है, तो del by del x of y बटा x square plus y square plus j del upon del y, y upon x square plus y square करना है। तो करिए, तो यहाँ x के सापेक्ष y तो कांस्टेंट है, तो y तो आ गया बाहर, वन अपॉन एक्स का होता है minus one upon x square, तो पहले तो इसका स्क्वायर कर दूंगा और x के सापेक्ष ये टू एक्स हो गया और आई कैप पड़ा है। यहाँ u बटा वी लगाना पड़ेगा आपको, y के सापेक्ष ही कर रहे हैं तो x square plus y square का होल स्क्वायर हो गया। हर को छोड़ते हैं तो x square plus y square को छोड़ दिया, अंश का अवकलन एक माइनस अंश को छोड़ा, u बटा वी लगा रहा हूं, इसका अवकलन करोगे आंशिक अवकलन y के सापेक्ष, ये जीरो हो जाएगा, ये टू वाई आ जाएगा।
ये आपके पास आया, क्या आया, ये आया माइनस दो एक्स वाई बटा x square plus y square का होल स्क्वायर आई कैप, और यहां से आप देखोगे प्लस जे कैप लिख रहा हूं, x square plus y square minus दो वाई स्क्वायर है तो x square minus y square बटा x square plus y square का होल स्क्वायर। ये अपन ने ग्रेड एफ निकाल दिया। अब जीरो कॉमा वन पे चाहिए तो आप कहोगे कि grad f at point zero comma one, तो x की जगह जीरो और y की जगह वन पुट कर दीजिए। तो x की जगह जीरो रखा तो ये तो पूरा ही खत्म हो जाएगा, x की जगह जीरो रखा तो ये कंप्लीट जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे x zero रखा और y one रखा तो क्या आया, j minus का j आया, और नीचे x की जगह जीरो रखा y की जगह वन रखा तो खाली माइनस जे ही आएगा, तो ये आया माइनस जे, ठीक है। और ए कैप क्या आया आपके पास, ए कैप आपके पास है रूट तीन बटा दो आई, रूट तीन बटा दो आई प्लस एक बटा दो जे। तो आप कह सकते हो कि दिक अवकलज आपको चाहिए, तो दिक अवकलज क्या होगा, डी एफ बटा डी एस निकालना है। तो आपने कहा grad f dot A cap, तो माइनस जे डॉट, ये इकाई सदिश ही है, रूट तीन बटा दो आई प्लस एक बटा दो जे, ये लिखा। तो ये कितना आया, माइनस वन बाई टू आया। हमें क्या चाहिए, कैलकुलेट क्या करना है, उसका परिमाण पूछा है, तो आप डी एफ बटा डी एस का परिमाण चाहिए, तो magnitude of minus one by two का क्या हो जाएगा, प्लस वन बाई टू। ये इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो आप देख सकते हो one by two, one by two इसका आंसर हो गया। तो हमने अब तक क्या पढ़ा, आते ही आते ही हमने सबसे पहले ग्रेड एफ क्या होता है वो रिपीट किया, और ग्रेड एफ के बाद में हमने कहा कि किसी पृष्ठ के अभिलंब सदिश यानी कि उस पृष्ठ के तल के जो लंबवत सदिश होता है उस डायरेक्शन में होता है ग्रेड एफ, यानी ग्रेड एफ की डायरेक्शन की बात करी तो डायरेक्शन हम निकाल सकते हैं आराम से। एक बात तो ये करी। उसके बाद हमने कहा कि जो ग्रेड एफ है, ग्रेड एफ अगर हमें कैलकुलेट करना है तो इजीली हम कर सकते हैं कि I del f by del x plus j del f बटा del y plus k del f upon del z, ये हमें ऑलरेडी पता है। उसके बाद हमने कहा कि डायरेक्शनल डेरिवेटिव की बात करी, दिक अवकलज की बात करी। तो दिक अवकलज क्या होता है ये भी हमने देखा कि डी एफ बटा डी एस जो है वो आपका होता है grad F dot A cap, यानी कि जिस डायरेक्शन में हमें दिक अवकलज निकालना है उसको ए मान लो, और ग्रेड एफ का ए पर आपको क्या करना है, प्रक्षेप या प्रोजेक्शन निकालना है, तो grad F dot A cap होता है, वो पढ़ा। फिर उससे रिलेटेड एक थ्योरम और पढ़ी और उससे हमें एक रिजल्ट पता चला कि दिक अवकलज का अधिकतम मान जो है वो ग्रेड एफ के परिमाण के बराबर होता है और ग्रेड एफ की जो डायरेक्शन है वो दिक अवकलज की डायरेक्शन में ही होता है। तो ये हमें पता था, तो उससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन कर लिए। अब हम उससे आगे बढ़ रहे हैं और ध्यान दीजिए, एक मिनट नोट करना चाहो तो नोट कर लो। चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। अब बात करना चाह रहे हैं equation of tangent plane and normal, स्पर्श तल व अभिलंब रेखा की समीकरण। ध्यान देने की बात है, स्पर्श तल यानी टेंजेंट तो प्लेन है और जो नॉर्मल है वो लाइन है, नॉर्मल लाइन। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना कि दोनों प्लेन नहीं है, टेंजेंट है, स्पर्श तो तल निकाल रहे हैं और अभिलंब रेखा निकाल रहे हैं। कैसे निकालेंगे देखो, ये आपने ले लिया function of x y z बराबर सी। इसके ऊपर हमें एक तो चाहिए टेंजेंट, पहले तो टेंजेंट प्लेन चाहिए अपने को, तो टेंजेंट प्लेन चाहिए तो इसके ऊपर अपने को पॉइंट लेना पड़ेगा। एक तो P ले लिया R और एक फिक्स पॉइंट ले लिया are not, एक चर बिंदु ले लिया और एक आपने फिक्स पॉइंट ले लिया। तो सबसे पहले आप ये देखिए, आपने कहा कि पृष्ठ function of x y z बराबर c के किसी चर बिंदु पी आर पर स्पर्श तल की समीकरण, तो आपने कहा पहले तो माना स्पर्श तल पर कोई स्पर्श तल पर कोई बिंदु P तो आपके पास है R तथा पृष्ठ पर अचर बिंदु A आपने ले लिया are not हो तो। अब ध्यान देने की बात है, बहुत इजी है, बहुत इजीली हम बता देंगे कि पृष्ठ आपको दे रखा है, इस पृष्ठ पर एक कोई फिक्स पॉइंट है are not, उस are not पर हमें स्पर्श तल की समीकरण चाहिए। तो अपन एक काम करते हैं, पर किसी अचर बिंदु, चर नहीं लेते हैं, अचर ले लेते हैं, अचर बिंदु ए are not पर ये स्पर्श तल। अब देखिए दोबारा ध्यान से कि आपने कोई भी सरफेस ले लिया function of x y z बराबर जीरो, इसके किसी पॉइंट फिक्स पॉइंट आपने ले लिया ए are not, इस पर हमें टेंजेंट प्लेन की इक्वेशन चाहिए। तो मैंने कहा कि टेंजेंट प्लेन पे कोई वेरिएबल पॉइंट ले लिया पी आर, ये देखो यहां दिख रहा है, और सरफेस पर या पृष्ठ पर फिक्स पॉइंट मैंने ले लिया are not. तो सबसे पहले तो आपने देखा कि ए पी जो वेक्टर है ये क्या होगा, are minus are not होगा, ए पी सदिश हो जाएगा are minus are not. ये किसके डायरेक्शन में होगा, इस पृष्ठ के जो स्पर्श तल है उसके अनुदिश, स्पर्श तल के अनुदिश सदिश है। ओके है, ठीक है। हमें इस आर का लोकस या आर का बिंदुपथ ही चाहिए कि आर में रिलेशन आ जाएगा तो हम भाई आर क्या है, इसके अंदर जो वेरिएबल पॉइंट है वो कहाँ जिस पथ में घूमेगा उसका बिंदु पथ, तो वो टेंजेंट प्लेन आएगा। अब हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि जो ग्रेड एफ होता है ये क्या होता है, पृष्ठ के तल के पृष्ठ के तल के लंबवत सदिश होता है। ये बात हम बात पहले भी कर चुके हैं। वो पृष्ठ के तल के लंबवत सदिश होता है, कौन, ग्रेड एफ। तो ये नब्बे डिग्री होगा तो आप कह सकते हो कि जो ग्रेड एफ है वो लंबवत किसके है, एपी के। एपी के लंबवत है तो डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा। A P dot grad F बराबर जीरो। तो एपी क्या है, R minus R naught dot grad F बराबर जीरो। ये आपके पास क्या आ गई, ये आ जाएगी स्पर्श तल की समीकरण, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन है ये। तो बहुत इजी है, हमने जो पृष्ठ दे रखा है या surface function of x y z बराबर सी है, उस पर कोई फिक्स पॉइंट लिया, उस फिक्स पॉइंट are not या x zero y zero z zero कुछ भी कह लो, तो उस पर हमें टेंजेंट प्लेन की इक्वेशन चाहिए। तो वेरिएबल पॉइंट चर बिंदु मैंने लिया उस स्पर्श समतल पर, टेंजेंट प्लेन पे पी आर या पी एक्स वाई जेड। तो मैंने ए पी निकाला सबसे पहले, ए पी वेक्टर हो गया, ये स्पर्श तल के अनुदिश है, और जो ग्रेड एफ होता है वो तल के लंबवत होता है, तो स्पर्श तल के लंबवत अभिलंब सदिश होता है वो, तो दोनों परस्पर लंबवत है, तो ए पी लंबवत ग्रेड एफ हो गया, तो दो सदिश लंबवत है तो डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। तो आपने कहा A P dot grad F बराबर जीरो। ए पी क्या है, R minus R naught dot grad F बराबर जीरो। तो इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, A x plus B y plus C z plus D बराबर जीरो। जो थ्री डी के अंदर प्लेन की कार्टेशियन फॉर्म में इक्वेशन होती है, उस फॉर्म में इक्वेशन हमारे पास आ जाएगी। डायरेक्ट फॉर्मूला पूछे तो फॉर्मूला बता देंगे, और अगर क्वेश्चन आ जाए तो क्वेश्चन भी हम आराम से बता सकते हैं। तो ये हमें अच्छे से देखना है। एक तो ये तो हुई बात स्पर्श तल की। अब बात करना चाह रहे हैं अभिलंब रेखा की। अभिलंब रेखा की समीकरण। तो अभिलंब रेखा की समीकरण कैसे निकालेंगे, देखो ये आपने function of x y z बराबर सी ले लिया। ये मान लो अभी आपने क्या करा था, टेंजेंट लिया था इस तरह से, ठीक है, और यहां पे हमने कोई पॉइंट लिया, फिक्स पॉइंट, फिक्स पॉइंट यहां लिया ए are not, ठीक है। अब हमें इसके अभिलंब चाहिए, इसके अभिलंब ये लाइन है जो इसके लंबवत है, ये है अभिलंब रेखा, और इस पे हम कोई पॉइंट लेंगे आर सदिश जिसका बिंदुपथ हमें चाहिए। तो माना पी आर अभिलंब रेखा पर कोई चर बिंदु है तथा पृष्ठ function of x y z बराबर सी पर फिक्स्ड पॉइंट अचर बिंदु ए are not है, जिस पर अभिलंब रेखा की समीकरण ज्ञात करनी है। तो क्या करना है देखिए, तो पहली बात तो ए पी सदिश क्या होगा, are minus are not हो जाएगा, पी का स्थिति सदिश माइनस ए का स्थिति सदिश, पहली बात तो ये। और हम क्या जानते हैं कि जो ग्रेड एफ होता है वो क्या है, पृष्ठ के तल के लंबवत सदिश होता है। तो पृष्ठ के तल के लंबवत सदिश, पृष्ठ के तल के लंबवत ग्रेड एफ होता है। तो ग्रेड एफ भी पृष्ठ के लंबवत और ये अभिलंब रेखा भी पृष्ठ के लंबवत, तो तो जो अभिलंब रेखा है, नॉर्मल लाइन जो है, पैरेलल हो जाएगा ग्रेड एफ के। और आपने टेन प्लस टू वाली वेक्टर के अंदर पढ़ा हुआ है कि दो लाइन पैरेलल हो तो ए और बी मान लो दो वेक्टर है पैरेलल है, तो ए क्रॉस बी बराबर जीरो होता है, या ए बराबर लैम्डा बी लगाते हैं। तो क्रॉस प्रोडक्ट वाला यहाँ यूज करना है। तो इसका मतलब हो गया A P parallel grade F, तो पैरेलल है तो A P cross grade F बराबर जीरो। ए पी क्या है, are minus are not और क्रॉस ग्रेड एफ बराबर जीरो। तो ये अपने पास क्या आ गई, अभिलंब रेखा की समीकरण आ गई। ये अभिलंब रेखा की क्या है, इक्वेशन है, ये हमें ध्यान रखना है। और जो पीछे आया था ये किसकी इक्वेशन है, ये हमारे स्पर्श तल की समीकरण, और इसकी समीकरण किस रूप में आएगी, A X plus B Y plus C Z plus D बराबर जीरो। थ्री डी के अंदर जो प्लेन की इक्वेशन है कार्टेशियन फॉर्म में वैसी आएगी। और लाइन की इक्वेशन कैसी होती है, कैसी आएगी, इसकी इक्वेशन ऐसी आती है x minus x naught upon A, y minus y naught upon B बराबर z minus z naught upon C. यहां तो दिखेगा नहीं, दोबारा लिखता हूं, देखिए मैं इसकी इक्वेशन इधर लिख देता हूं मैं, लाइन कैसी होगी, x minus x naught upon a, y minus y naught upon b, z minus z naught upon c। जब आप सॉल्व करोगे तो लाइन की इक्वेशन ऐसी आएगी, इस फॉर्मेट में आएगी। फॉर्मूला पूछे तो फॉर्मूला पूछ सकता है सीधा, और इक्वेशन पूछेगी तो इस फॉर्म में अभिलंब रेखा, रेखा की इक्वेशन ऐसी होती है, तो इस फॉर्म में आप लिख सकते हो। तो ये हमें ध्यान रखना है। तो अब पहले इस पे क्वेश्चन देखें। ये क्वेश्चन देखिए, इधर क्वेश्चन लिखा है कि पृष्ठ एक्स वाई जेड बराबर चार के इस पॉइंट पर स्पर्श तल और अभिलंब की समीकरण चाहिए। तो निकाल देंगे, कोई बात नहीं। सबसे पहला काम ए आपको दे रखा है are not सदिश, are not सदिश हो जाएगा i plus two j plus two k, I j k लगा दिया, कुछ दिक्कत नहीं है। पी पॉइंट आपने ले लिया, आर वेक्टर क्या होता है, एक्स आई वाई जे और जेड के। तो ए पी सदिश क्या लिखा था हमने, are minus are not, तो इसमें से ये घटाओगे तो क्या आएगा, x minus one i cap, y minus दो जे कैप, जेड माइनस दो के कैप। ये मैंने ए पी वेक्टर लिख दिया। अब हमें ग्रेड एफ निकालना है, तो ग्रेड एफ जानते हो, आई कैप डेल एफ बटा डेल एक्स। फंक्शन क्या है, function of x y z आपके पास है एक्स वाई जेड माइनस चार बराबर जीरो। तो इसमें अपने को del f by del x कर रहे हैं, एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं, तो वाई जेड छूट गया इंटू वन और minus zero plus j, y के सापेक्ष करेंगे तो एक्स जेड छूटेगा, वाई का वन और माइनस कांस्टेंट का जीरो, के कैप जेड के सापेक्ष करेंगे तो एक्स वाई छूटेगा, वन माइनस जीरो। अब हमें क्या करना है, ग्रेड एफ एट पॉइंट दे रखा है वन टू टू, इस पे निकालो वन टू टू पे, तो यहाँ वाई और जेड है, वाई और जेड रखोगे यहाँ तो चार आई आएगा प्लस एक्स जेड, एक्स और जेड प्लस का दो आई आएगा प्लस एक्स वाई दो, ये तो जे हो गया और ये के हो गया। अब हमें स्पर्श तल की समीकरण क्या होती है, स्पर्श तल की समीकरण, स्पर्श तल की समीकरण होती है r minus r naught dot grad f बराबर जीरो। तो लिख दो r minus are not आपके पास ये पड़ा, x minus one i, y minus two j, z minus two k, और डॉट चार आई प्लस दो जे प्लस दो के दो बराबर जीरो। तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट करो तो चार इंटू एक्स माइनस एक, दो इंटू वाई माइनस दो प्लस दो इंटू जेड माइनस दो बराबर जीरो। तो कितना आया देखो, चार एक्स प्लस दो वाई प्लस दो जेड माइनस चार और माइनस चार माइनस आठ और माइनस चार माइनस बारह बराबर जीरो। और दो का भाग लगा दो इसमें तो क्या हो जाएगा, स्पर्श समतल क्या हो जाएगा, दो का भाग लगाया तो दो x plus y plus z बराबर हो जाएगा, दो का भाग लगाया तो सिक्स, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो दो x plus y plus z बराबर सिक्स, देखो आंसर यहाँ लिखा पड़ा है, इसीलिए लिखा है ताकि चेक कर लो आप। तो टेंजेंट प्लेन की इक्वेशन आपके पास आ गई। अब हमें नॉर्मल लाइन की इक्वेशन चाहिए, तो उसके लिए क्या बताया, अब देखिए नॉर्मल लाइन अभिलंब रेखा की समीकरण चाहिए, अभिलंब रेखा की समीकरण क्या लिखा आपने अभिलंब रेखा में, आपने r minus r naught calculate कर लिया था और ग्रेड एफ भी देख लिया। जैसे आपने ये तो कहा ग्रेड एफ है, ग्रेड एफ आपके पास, ग्रेड एफ कितना आया, चार आई दो जे दो के, चार आई प्लस दो जे प्लस दो के, ठीक है। और ये आपने ए पॉइंट और ये पी पॉइंट, ये अभिलंब है। और इसमें क्या आया ए पी आपके पास, ए पी में इक्वेशन आई आपके पास A P r minus r naught, A P ये पड़ा x minus one i y minus two z minus two. तो ए पी लिखा आपने x minus one i plus y minus two j plus z minus two k, ये मैंने लिख दिया x minus one y minus two z minus two. अब ध्यान दीजिए, ये आपने अभिलंब रेखा की समीकरण चाहिए थी तो क्या किया था, अभिलंब पे कोई चर बिंदु लिया था आपने x y z, x y z, और ये पृष्ठ के ऊपर था पॉइंट, और पृष्ठ पे पॉइंट जो था वो था वन, टू और टू। तो आपने ए पी लिख दिया, ये इसके पैरेलल है। तो दो वेक्टर जब पैरेलल होते हैं तो क्या होता है, ए बराबर लैम्डा बी। या दो लाइन थ्री डी की बात करूं, दो रेखाएं परस्पर समांतर हो तो क्या होता है, उसके डायरेक्शन रेशो दिक अनुपात ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू, सीधा कर सकते हो। और किसी सदिश में आई जे के के गुणांक उस सदिश रेखा के दिक अनुपात होते हैं। और दिक कोज्याएं क्या होती है, इकाई सदिश में आई जे और के के जो गुणांक या कोफिशिएंट होते हैं वो इस सदिश रेखा के दिक कोज्याएं होती है। तो इसके डी आर एस ये रहे और इसके ये रहे। तो आप इसमें लिख दो x minus एक बटा चार, y minus दो बटा दो, z minus दो बटा दो। तो डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं हम। क्या हमने कॉन्सेप्ट क्या लगाया कि line L one parallel L two, तो ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू। दो रेखाएं अगर परस्पर समांतर हैं तो उनके दिक अनुपातों का अनुपात हमेशा क्या होता है, बराबर होता है। या फिर आप एक काम और भी कर सकते थे कि ए पी समांतर दे रखा था ग्रेड एफ के, तो आप लिख देते ए पी बराबर लैम्डा ग्रेड एफ। तो इसके आप निकाल, इससे भी निकाल सकते थे, इससे भी निकाल सकते थे। आप ये लिखते कि ये बराबर लैम्डा टाइम ये, फिर लैम्डा का मान निकालते, दोनों तरफ आई जे के के गुणांकों की तुलना करते, तो x minus one बराबर चार लैम्डा, y minus दो बराबर दो लैम्डा, z minus दो बराबर दो लैम्डा। तो लैम्डा का मान निकालोगे तो x minus एक बटा चार, y minus दो बटा दो, z minus दो बटा दो। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं कि स्पर्श तल और अभिलंब रेखा की समीकरण हम ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए, अब आपके पास एक इंपॉर्टेंट चीज और बताता हूं कि दो पृष्ठों के मध्य कोण ज्ञात करना चाहते हैं। दो पृष्ठों के मध्य कोण सदैव उनके अभिलंब सदिशों के मध्य होता है। ये बात हमें ध्यान रखनी है कि दो पृष्ठों के बीच का जो कोण है वो हमेशा उनके अभिलंब सदिशों के बीच में होता है। अर्थात पहले आपने f function of x y z बराबर सी वन और function of f two of x y z बराबर सी टू के मध्य का कोण क्या हो जाएगा, बराबर ग्रेड एफ वन व ग्रेड एफ टू के बीच का कोण। ऐसे कैसे लिख दिया गुरुजी, ऐसे कैसे लिखा? तो भाई आपको बताया हुआ है कि किसी पृष्ठ के अभिलंब दिशा में या अभिलंबिक सदिश कौन सा होता है, ग्रेड एफ ही होता है। तो दोनों का ग्रेड निकाला तो उनके बीच का एंगल ही पृष्ठों के बीच का एंगल होता है। और दो सदिशों के बीच का एंगल का फॉर्मूला हमने टेन प्लस टू में वेक्टर में पढ़ा हुआ है कि कॉस थीटा बराबर ए डॉट बी बटा ए का परिमाण बी का परिमाण। तो यहाँ फॉर्मूला लिख सकता हूँ कॉस थीटा बराबर grade F one dot grade F two बटे ग्रेड एफ वन का मैग्नीट्यूड और ग्रेड एफ टू का मैग्नीट्यूड। तो ये हमें ध्यान रखना है कि किस तरह से निकालना है। किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे चाहिए तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे पहले ग्रेड एफ निकाल लेंगे। ये दे रखा है कि मध्य कोण चाहिए किसी स्थिर बिंदु ए पर उनके मध्य का कोण, ग्रेड एफ वन और ग्रेड एफ टू के बीच का कोण चाहिए। ये हमारे पास उसका बेसिक फॉर्मूला है। एक तो ये चीज थी। एक हमने पढ़ा है टू डी में दो वक्रों के मध्य का कोण। अगर दो कर्व है टू डी वाले, उनके बीच का कोण क्या होता है, उनके प्रतिच्छेद बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के मध्य का कोण। कि दो वक्रों के बीच का कोण चाहिए तो दोनों वक्र जहां एक दूसरे को कट करते हैं, दो वक्र एक दूसरे को जहां भी कट करते हैं, ये कट किया P point पर, यहां पे पहले वक्र की स्पर्श रेखा खींची और दूसरे वक्र की स्पर्श रेखा खींची और उसके बीच का जो एंगल है ये function of एक्स वाई बराबर सी, ये पहला, और दूसरा ये फंक्शन ऑफ एक्स वाई बराबर सी टू। तो इन पे जो दो स्पर्श रेखाएं खींची जाएगी प्रतिच्छेद बिंदु पर, उनके बीच का जो कोण होता है वो होता है दो वक्रों के मध्य का कोण। और स्पर्श रेखा का ढाल टू डी में आप जानते हो d y by d x at x one y one होता है। तो इसका अगर मैं फॉर्मूला लिखना चाहूँ तो वहाँ टेन थीटा होता है d y by d x at curve first minus d y by d x at curve second upon one minus d y by d x of curve first और d y by d x of curve second. ये फॉर्मूला होता है टेन थीटा का, ये हमें पता है। तो ये तो टू डी का है, हमें ये पढ़ना था। तो दो वक्रों के बीच एंगल चाहिए तो क्या होता है, वो होता है उस दोनों वक्रों के प्रतिच्छेद बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण। और दो पृष्ठों के बीच में एंगल क्या होगा, उन जहां भी वो पृष्ठ एक दूसरे को कट कर रहे हैं वहां पे दोनों के जो अभिलंब सदिश आएंगे उन अभिलंब सदिशों के बीच का जो एंगल है वो पृष्ठों के बीच का एंगल होता है। और पृष्ठों के अभिलंब जो है ग्रेड एफ के अलोंग होते हैं, तो ग्रेड एफ के बीच का एंगल निकालना है दोनों का। तो दो सदिश आ गए, grade F one grade F two, और दो सदिश के बीच एंगल होता है ए डॉट बी बटा ए बी। तो grade F one dot grade F two बटा दोनों का परिमाण, ये हम देख सकते हैं। अब इस पे हम एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं। देखिए देखिए दो सतह या पृष्ठ दे रखे हैं, उनके बीच इस पॉइंट पर एंगल चाहिए। तो पहले हमें दोनों का ग्रेड निकालना है, तो निकालिए। पहले फर्स्ट इसको एफ मान लेता हूं, एफ वन, और इसको कह देता हूं एफ टू। तो एफ वन क्या है, x square plus y square plus z square minus nine बराबर जीरो। तो मैं ग्रेड एफ वन निकालना चाहता हूं, तो i cap del by del x direct करूं, इसका x के सापेक्ष किया तो टू एक्स, बाकी तो कांस्टेंट है, प्लस जे टू वाई आ जाएगा, प्लस के टू जेड आ जाएगा। तो आपने कहा grade F one at point आपको है दो माइनस एक और दो, रख दीजिए। x बराबर दो रखा तो चार आई हो गया, माइनस वन रखोगे तो माइनस टू जे प्लस चार के, ये मैंने ग्रेड एफ वन निकाल लिया।
ग्रेड एफ टू निकाल लीजिए, तो I del F by del x, तो एफ टू लिख लो पहले। तो एफ टू क्या है, x square plus y square minus z minus three बराबर जीरो, ये हमारे पास ग्रेड एफ टू है। इसका करो, x के सापेक्ष करोगे तो two x plus j, y के सापेक्ष तो टू वाई, क्योंकि y के सापेक्ष करेंगे अवकलन तो x और z और कांस्टेंट है वो सब कांस्टेंट ही होंगे, प्लस के कैप, z के सापेक्ष किया तो माइनस वन आया। तो आपने कहा grade F two at point है टू माइनस वन और टू पे निकालो, तो आपने x बराबर दो रखा तो चार आई हो गया, y बराबर माइनस एक रखा माइनस दो j और माइनस के। अब एंगल का फॉर्मूला लगा दो, कॉस थीटा बराबर grade F one dot grade F two बटा ग्रेड एफ वन का परिमाण ग्रेड एफ टू का परिमाण। तो देखिए ग्रेड एफ वन क्या आया आपके पास, ये पड़ा चार आई माइनस दो जे प्लस चार के डॉट चार आई माइनस दो जे माइनस के बटे में चार आई माइनस दो जे प्लस चार के का परिमाण और चार आई माइनस दो जे माइनस के का परिमाण, चार इंटू चार सोलह और प्लस का चार हो गया और माइनस चार हो गया, ठीक है। और नीचे आ जाएगा इसका परिमाण कितना हुआ सोलह चार सोलह और सोलह बत्तीस और चार छत्तीस, और इसका देखें सोलह और चार बीस और एक इक्कीस, चार से चार कट गया, तो कॉस थीटा आपके पास आ गया सोलह बटा छः रूट इक्कीस। तो इससे काटा ये ये हो गया आठ और ये तीन, तो थीटा आ जाएगा कॉस इनवर्स आठ बटे तीन रूट इक्कीस, ये इसका आंसर आ गया। ये देखो लिखा पड़ा है कॉस इनवर्स। अब इसमें आप एक काम कर सकते हो, ऊपर नीचे अगर मैं रूट इक्कीस का इसको अपन रूट नीचे से हटाना चाहते हैं तो रूट इक्कीस की ऊपर नीचे गुणा कर दो तो क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स आठ रूट इक्कीस बटे इक्कीस इंटू तीन, इक्कीस इंटू तीन हो जाएगा तिरसठ, तो ये आंसर आ जाएगा। तो आठ रूट इक्कीस बटा तिरसठ पहला ही आंसर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं किस तरह से हमने वेक्टर कैलकुलस के अंदर ग्रेड के अंदर हमने और आगे पढ़ा। आज हम इतना ही करेंगे, आप इसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, बाकी रिमेनिंग हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.